हार्मोन असंतुलन, तेज धूप और पिंपल्स के कारण चेहरे पर काले दाग धब्बे हो जाती हैं, जो देखने में बहुत ही ज़्यादा ख़राब लगती हैं। तो hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Friends, क्या आपके भी चेहरे के काले दाग धब्बे आपकी सुंदरता को ग्रहण लगा रही हैं? यदि हाँ तो आज मैं आपके साथ ऐसी इफेक्टिव रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ, जिसको इस्तेमाल करके आप अपने चेहरे के पुराने से पुराने दाग धब्बे, पिंपल व पिंपल के निशान को पूरी तरह से रिमूव कर सकते हैं। गाइज, मेल हो या फीमेल, चेहरे के बदसूरत दाग धब्बों को हटाना सभी की चाहत होती है। वैसे तो इनसे निजात पाने के लिए लेजर जैसे महंगे उपाय होते हैं, कुछ महंगी क्रीम भी होती हैं जो इन्हें ख़त्म करने में कारगर होती हैं, लेकिन हर कोई अपनी स्किन के लिए हज़ारों रुपए खर्च नहीं कर सकता और ऐसे ट्रीटमेंट फ़ायदों से ज़्यादा नुकसान ही करती हैं। तो आज मैं आपके साथ ऐसा घरेलू नुस्खा शेयर करूँगी जिससे आप अपने दाग धब्बों से छुटकारा पा सकते हैं और साथ ही यदि आपको झाइयाँ हैं, झुर्रियाँ हैं, वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स हैं तो इनसे भी आप छुटकारा पा सकते हैं। बहुत ही ईजी सी रेमेडी है, लेकिन रेमेडी जाने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन भी ज़रूर दबाएँ जिससे मेरी कोई भी वीडियो आप मिस ना कर पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेमेडी। तो गाइस, इस रेमेडी को बनाने के लिए मुझे यहाँ पर सबसे पहले चाहिए होगा नमक। नमक ना सिर्फ हमारे खाने में अहम है बल्कि हमारे बालों और हमारी स्किन के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। नमक में आयोडीन की मात्रा ज़्यादा होती है जो कि स्कैल्प की त्वचा को साफ़ करता है। इसमें जीवाणुरोधी गुण होती हैं। ये काले दाग धब्बों का इलाज करने, मुहासों को रोकने, स्किन से डेड सेल्स को हटाकर त्वचा को साफ़ करने का काम करता है। इतना ही नहीं, चेहरे को सुंदर बनाने में भी ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। सबसे पहले तो हम यहाँ पे आधा चम्मच नमक ले लेते हैं। दूसरी चीज़ इसमें ऐड करनी है शुगर पाउडर। चीनी को दरदरा पीसकर इसका पाउडर बना लीजिए और एक चम्मच ये पाउडर ले लीजिए। चीनी एक नेचुरल एक्सफोलिएटर का काम करती है जिससे चेहरे की गंदगी और जो भी वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स होती हैं वो पूरी तरीके से निकल जाती हैं। तीसरी चीज़ इसमें ऐड करना है लेमन जूस। नींबू को काट कर एक चम्मच इसका रस निकाल लीजिए और इसे इसमें ऐड कर दीजिए। अम्लीय होने के कारण नींबू एक ब्लीचिंग एजेंट है जो कि पोर्स को श्रिंक करने और रंगत को निखारने में मदद करता है और इसके अलावा नींबू चेहरे के पुराने से पुराने दाग धब्बों को भी हटाता है। और फाइनली इसमें हमें ऐड करना है एक चम्मच शहद। शहद के इस्तेमाल से इस रेमेडी की गुणवत्ता और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। शहद में एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं और जो भी चीज़ एंटीबैक्टीरियल होती है वो हमारे पिंपल को ख़त्म करने में सहायक होती है। साथ ही शहद हमारी स्किन के कालेपन को, टैन को निकाल कर स्किन को ग्लोइंग बनाता है। शहद लगाने से चेहरे पर जमा गंदगी और एक्सेस ऑयल साफ हो जाता है, जिससे हमारे चेहरे पर होने वाले छोटे-छोटे दाने और ब्लैक हेड्स भी ख़त्म हो जाती हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जब ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसे अपने फेस पे अप्लाई करना है। इसे फेस पे लगाने से पहले पानी से धोकर चेहरा साफ कर लीजिए और अपने साफ चेहरे पे इस तरह से मिक्सचर लेंगे और अपने फेस पे अप्लाई करेंगे।
पूरे फेस पे इस तरीके से लगा लेने के बाद चेहरे पे जेंटली मसाज करनी है पाँच मिनट तक। बहुत ही हल्के हाथों का यूज आपको करना है और सर्कुलर मोशन में धीरे धीरे मसाज करेंगे। नींबू, चीनी, नमक और शहद का ये मिश्रण लगाने से आपके चेहरे के दाग धब्बे तो दूर होंगे ही गाइज, इसके साथ ही आपके फेस पे चमक बढ़ेगी, आपके फेस पे ग्लो बहुत ज़्यादा आएगा और आपकी रंगत भी लाइटन होगी। आप इसको वीक में दो बार कीजिए और दो बार से ज़्यादा आपको ये नहीं करना है। और अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो आप इस रेमेडी को फॉलो ना करें। तो पाँच मिनट हो चुके हैं मसाज करते हुए। अब मैं अपने फेस को वॉश कर लेती हूँ। ये देखिए मैंने अपना चेहरा धो लिया है। आप देख सकते हैं पहली एप्लीकेशन में ही चेहरे पर कितना फ़र्क आया है गाइज। आप इसको यूज कीजिए, आपको इसके बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। जितनी ईजी रेमेडी है उतने ही ज़्यादा अमेजिंग इसके फ़ायदे आपको मिलेंगे। तो ये थी मेरी आज की रेमेडी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों और रिलेटिव्स के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबाएँ। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.